क्या आपकी भी पीरियड्स अनियमित हैं? यानी कि पीरियड्स टाइम से नहीं आते हैं, दो महीना, डेढ़ महीना, कभी पंद्रह दिन। क्या आपको पीरियड्स का फ्लो बहुत कम आता है और आपको लगता है शायद इस वजह से मुझे प्रेगनेंसी नहीं हो रही है? क्या आपकी एक बेटी है जो बारह तेरह साल की है जिसके के पीरियड्स पंद्रह पंद्रह दिन से आ रहे हैं, या फिर तीन तीन चार चार महीने से आ रहे हैं और आते हैं तो पंद्रह बीस दिन तक चलते हैं, रुकते ही नहीं है? या फिर आप चालीस पैंतालीस साल की हो गई हैं, पीरियड्स आपके लेट आ रहे हैं और आते हैं तो रुकते ही नहीं है, तीन तीन चार चार महीने से आते हैं, हैवी पीरियड्स क्लॉट्स आ रहे हैं, या आपको पीरियड्स में दर्द बहुत होता है? वेल, इतने सारे सवाल होते हैं periods related, because periods obviously एक लेडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है टुवर्ड्स प्यूबर्टी, उनकी रिप्रोडक्टिव लाइफ, और ये पूरी आपकी 25-30 साल जब तक आपको पीरियड्स आते हैं तब तक आपको परेशान करते हैं किसी न किसी तरीके से। तो आज हम ये सब डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक है, इसको हम टुकड़ों में बनाएंगे। ओके, तो मैं हूं Dr Sonal परिहार, मैं एक कंसल्टेंट Gynaecologist हूं, पिछले 22 साल से जोधपुर में प्रैक्टिस कर रही हूं। मेरा खुद का प्राइवेट हॉस्पिटल है, सोना मेडिहब हॉस्पिटल। मेरा Instagram का अकाउंट आप फॉलो कर सकते हैं, मैं इस पर काफ़ी एजुकेशनल रील्स डालती रहती हूँ। अब मेरे को क्योंकि 22 साल हो गए हैं तो ऑब्वियसली मैंने काफ़ी एक्सपीरियंस गेन कर लिया है, सिजेरियंस, हिस्टेरेक्टमीज, डिलीवरीज, करीब पच्चीस हज़ार से ज़्यादा सर्जरीज कर चुकी हूँ। मेरी स्पेशलिटी है एंडोस्कोपिक सर्जरी, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऑपरेशन सारे दूरबीन से करती हूँ, और दूसरी चीज़ पेनलेस डिलीवरी, यानी कि नॉर्मल डिलीवरी बिना दर्द की, ये मेरी स्पेशलिटी है। तो आते हैं आज के टॉपिक पे, अनियमित पीरियड्स के कारण क्या होते हैं, यानी कि irregular periods के मेन मेन कारण क्या होते हैं। सबसे पहले आते हैं एज रिलेटेड प्रॉब्लम्स, यानी कि जब बच्ची 12 साल 11 साल की है, जब उसको प्यूबर्टी आती है, जिसको हम बोलते हैं मिनार्के। मिनार्के यानी कि पहली बार जब उसको पीरियड आया वो डेट मिनार्के की होती है, एज ऑफ मिनार्के, 12 साल, साढ़े बारह साल, 11 साल। इसी तरह से जब आप एक्सट्रीम्स ऑफ एज में जाती हैं, यानी कि एक तो हो गया अर्ली 11-12 साल, एक होता है 45 के बाद, 40-45 के बाद जब आप मीनोपॉज रजोनिवृत्ति की तरफ जा रही हैं, ये दोनों एक्सट्रीम्स ऑफ एज में Irregular साइकिल्स बड़ी कॉमन है। ऐसा क्यों होता है? आपका जो एच पी ओ एक्सिस है, यानी कि एच पी ओ एक्सिस क्या होता है, यानी कि आपकी ब्रेन से लेके आपके नीचे ओवरी तक का जो एक पूरा सर्कल, एक सर्किट बना हुआ है हमारी बॉडी में। ब्रेन के अंदर दो चीजें होती है, हाइपोथैलेमस होता है, पिट्यूटरी होता है, ये दोनों ब्रेन के पार्ट है। यहाँ से हार्मोन्स निकल के सीधे अंडाशय यानी कि ओवरी पे एक्ट करते हैं। तो पूरा एक सर्किट है, ओवरी के हार्मोन्स जाते हैं बच्चेदानी में, बच्चेदानी के अंदर लाइनिंग बनती है और ये पीरियड निकलता है। तो ये जो पूरा सर्किट है ये आपकी दोनों एज, जब आप जस्ट यंग प्यूबर्टी में घुस रही हैं या फिर आप मीनोपॉज की तरफ जा रही हैं, उस समय ये सर्किट गड़बड़ हो जाता है। जब छोटी बच्ची है तो इमेच्योर सर्किट होता है। कितनी माएँ अपने बच्चियों को लेकर आती है, मैडम इसके पीरियड ही नहीं रुकते, परेशान हो जाती है, स्कूल नहीं जा पाती है, या फिर आते ही नहीं, चार चार महीने से आते हैं। तो मैं उनको बोलती हूँ 2-3 साल दो बच्चे को, जब वो 13-14 साल की हो जाएगी तो उसका ये पूरा सर्किट मैच्योर हो जाएगा, उसकी बॉडी मैच्योर हो जाएगी और उसको प्रॉपर एडल्ट की तरह पीरियड्स आने लगेंगे। अब यंग बच्चों में ओवुलेशन नहीं होता है, यंग बच्चों की जो साइकिल्स होती हैं उसमें अंडाशय में से अंडा नहीं निकलता है। तो जब अंडा नहीं निकलता है तो हर महीने पीरियड ना आके तीन तीन चार चार महीने पे पीरियड आता है, क्योंकि एक ही हार्मोन ऊपर बढ़ रहा है, वो है ईस्ट्रोजन।
आपको मैं कई बार बता चुकी हूँ कि दो तरह के हार्मोन होते हैं, ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। पहला जो हार्मोन होता है जो निकलता है साइकिल में वो होता है ईस्ट्रोजन, और बाद में जब अंडा फूट जाता है, ओवुलेशन हो जाता है, तब प्रोजेस्ट्रॉन निकलता है। तो जिन बच्चों में या जिन लेडीज़ में ओवुलेशन नहीं हो रहा है, उनको एक एक महीने से साइकिल ना आके लेट साइकिल आती है, तब तक वो अंदर लाइनिंग बनती रहती है, बनती रहती है, बनती रहती है। फिर जब वो पीरियड आता है तो बहुत हैवी आता है और दस पंद्रह दिन तक आता है। सेम चीज़ होती है जब आप रजोनिवृत्ति की तरफ जाती है। रजोनिवृत्ति की तरफ जब जाती हैं तो आपका सर्किट फिर से गड़बड़ हो रहा है। अब आपकी ओवरी ओल्ड हो रही है, बूढ़ी हो रही है, अब आपका ब्रेन भी बूढ़ा हो रहा है, आपकी बच्चेदानी भी बूढ़ी हो रही है, तो फिर ये सर्किट कहीं ना कहीं गड़बड़ा जाता है। अभी आप इमेच्योर नहीं है, हाइपर मेच्योर हो रहे हैं, तो इसमें भी वही होता है, एन ओवुलेशन होता है, यानी कि ओवुलेशन हो ही नहीं रहा है। तो पहला तो हो गया एज। सेकंड होता है हार्मोनल प्रॉब्लम। अब हार्मोनल प्रॉब्लम तरह तरह की होती है। सबसे पहले तो या तो आप प्रेग्नेंट हो गई, या तो आप प्रेग्नेंट हो गई, आपको पता ही नहीं चला, आपको Irregular साइकिल्स आई, या फिर आपको पिछला पीरियड बहुत हल्का आया, या फिर आपको पीरियड दो बार आ गया महीने में, आपको पता ही नहीं चला आप प्रेग्नेंट हैं, वो एक्चुअली केमिकल प्रेगनेंसी थी जो अबॉर्ट हो रही थी, मतलब समथिंग रिलेटेड टू प्रेगनेंसी। क्योंकि प्रेगनेंसी में सारी बॉडी के हार्मोन चेंजेस होते हैं, ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन बढ़ जाता है, आपकी पूरी ये जो साइकिल है, सर्किट है, ये शट डाउन हो जाता है। फिर भी कुछ लेडीज़ को महीने महीने पीरियड आता है तो भी वो प्रेग्नेंट होती हैं। किसी किसी को दो तीन महीने बाद पता चलता है कि भाई मेरे को बीच बीच में पीरियड आ रहा था, मुझे लगा Irregular पीरियड है, बट वो प्रेग्नेंट होती हैं। तो Irregular periods का एक मेन कारण, हार्मोनल कारण प्रेगनेंसी होता है। या तो प्रेगनेंसी खराब है या प्रेगनेंसी सही चल रही है उसके बावजूद पीरियड आ रहा है, जो कि बड़ी अनहोनी है, बट ऐसा होता है। सेकेंड कारण होता है जो कि बड़ा ही कॉमन है हमारी एशियन कंट्रीज में, यानी कि इंडिया में, पाकिस्तान में, जितनी भी एशियन कंट्रीज है, वो है पीसीओडी। पीसीओडी पे मेरे कम से कम मेरे ख्याल से सात आठ वीडियो आ चुके हैं अलग अलग तरीके के, क्यों होता है, कैसे होता है, इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, डॉक्टर्स क्या ट्रीटमेंट देते हैं, आपको लाइफस्टाइल में क्या चेंजेस लाने हैं। और एक मैंने वीडियो डाला था पीसीओएस नम्या टैबलेट पे, जो कि आप लोगों ने बहुत लाइक किया था। इस टैबलेट को जरूर ट्राई करिए। ये टैबलेट मैं पिछले छः महीने से अपने पेशेंट्स में यूज़ कर रही हूँ, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि एलोपैथिक मेडिसिन जब हम देते हैं तो पेशेंट लेते लेते थक जाता है। कुछ मेडिसिन ऐसी हैं कि जो थोड़ी भारी भी होती हैं, चक्कर भी आता है, वॉमिटिंग जैसा भी लगता है, क्योंकि पीसीओडी एक मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है। आपके अंदर डायबिटिक फीचर्स भी हैं, आपके अंदर मेल फीचर्स भी हैं, यानी कि आपके मेल हार्मोन बढ़ा हुआ है, एंड्रोजन बढ़ा हुआ है, तो चेहरे पे बाल आना, पेट पे बाल आना, मुहासे आना, पीरियड्स Irregular होना, वेट बढ़ना, स्पेशली ये वाला जो वेट होता है, जो शोल्डर वेट होता है, पेट वाला वेट होता है, ये सारा पीसीओडी में बढ़ता है, जो कि एक मेल कैरेक्टर को डिफाइन करता है। किसी किसी के बाल भी झड़ने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि एंड्रोजेंस में ये फ्रंट वाले जो बाल हैं ये झड़ने शुरू हो जाते हैं मेल्स की तरह। तो पीसीओडी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉज है Irregular periods का, जिसको हम कई बार डिटेल में पढ़ चुके हैं। इसके आगे क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, ओवुलेशन नहीं होता है तो बच्चा ठहरने में दिक्कत होती है, ओवुलेशन नहीं होता तो पीरियड्स टाइम पे नहीं आता है, पीरियड्स टाइम पे नहीं आता तो आ, आगे जाके यूट्रस में कैंसर बनने के चांसेस रहते हैं, डायबिटीज़ होने के चांसेस रहते हैं, मोटापा बढ़ता है, ये सब हम पढ़ चुके हैं। तो पीसीओएस नम्या करके जो टैबलेट आई इसको जरूर ट्राई करिएगा, इसको मैं पिछले वीडियोज़ में भी बता चुकी हूँ। ओके, तीसरा जो कॉज आता है जो हार्मोनल जो बड़ा कॉमन है वो है थायराइड। थायराइड प्रॉब्लम्स प्रेगनेंसी में भी होती हैं, thyroid problems in general ladies में ज़्यादा होती हैं। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लम है। हार्मोनल प्रॉब्लम जितनी भी है वो सारी या तो आप बचपन से लेके पैदा हुई हैं या फिर आपको लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, यानी कि आजकल की दुनिया में सबको स्ट्रेस है किसी न किसी तरह का, चाहे आप वर्किंग हो चाहे आप नॉन वर्किंग हो, तो इस तरह की जो लाइफस्टाइल रिलेटेड प्रॉब्लम्स है उसमें सबसे ज़्यादा कॉमन थायराइड है। थायराइड में चाहे वो हाइपो हो चाहे वो हाइपर हो, चाहे वो कम बना रहा हो चाहे वो ज़्यादा बना रहा हो, दोनों में मेंसेस की प्रॉब्लम होती है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हार्मोन है जो गड़बड़ करता है आपकी इस पूरे सर्किट को, जो मैं कई बार आपको बता चुकी हूँ लाइव सेशन में भी, और जब पेशेंट्स मेरे पास आती है मैं उनका ये वाला हार्मोन जरूर चेक करती हूँ। इतना कॉमन नहीं है बट ये भी प्रॉब्लम करता है, वो है प्रोलैक्टिन। ये हार्मोन वो है जो आपके ब्रेस्ट में दूध बनाता है जब आप बच्चे को फीड करती हैं। कभी-कभी बिना बच्चे के पैदा हुए ही आपको ब्रेस्ट में से दूध आना शुरू हो जाता है। कितनी यंग लड़कियां अनमैरिड हैं जिनको कि कभी-कभी ब्रेस्ट में से डिस्चार्ज आता है, इसको हाइपर प्रोलैक्टिनीमिया बोलते हैं। अब इसके बहुत सारे कारण होते हैं, उसमें आपको जाने की जरूरत नहीं क्योंकि वो मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए है। बट अगर ये हार्मोन बढ़ रहा है तो आपके थायराइड, थायराइड पे भी इफेक्ट आएगा और आपके पूरे सर्किट पे भी इफेक्ट आएगा। इस सर्किट पे इफेक्ट आने की वजह से आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल गड़बड़ाएगी। तो ये बहुत जल्दी ठीक भी हो जाता है दवाइयों से, दो तीन महीने में दवाई ले लो, एक महीने दवाई ले लो। अगर ये बहुत हाई है तो आपके ब्रेन का एमआरआई कराना पड़ेगा, क्योंकि ये हार्मोन निकलता है ब्रेन की पिट्यूटरी से। एक छोटा सा ऑर्गन है, एक पार्ट है ब्रेन का जिसके अंदर से ये हार्मोन निकलता है। तो कभी-कभी वहाँ ट्यूमर या एडिनोमा बन जाता है जिस वजह से ये गड़बड़ करता है। चार हो गए हार्मोन्स। पांचवा हार्मोन जो कि not very common but again diabetes. Diabetes एक हार्मोनल प्रॉब्लम है, आपको पता है, ये इंसुलिन की वजह से होती है। डायबिटिक पेशेंट्स में जब अनकंट्रोल्ड डायबिटीज होती है तो कभी-कभी उनकी मेंस्ट्रुएशन में भी प्रॉब्लम होती है। और हार्मोन का जो लास्ट कॉज है, जो लास्ट कॉज है अगेन बहुत अनकॉमन है, वो है कि आपकी ओवरी टाइम से पहले फेल हो रही है। फेल यानी कि प्री मेच्योर ओवेरियन फेलियर, यानी कि 40 साल से पहले आपके पीरियड्स परमानेंटली बंद हो रहे हैं। ऐसे केस में डॉक्टर आपके ब्लड टेस्ट कराएंगे देखने के लिए कि आपको एक्चुअल में मीनोपॉज आ गया क्या। मीनोपॉज के लिए एफएसएच और एलएच हार्मोन हम चेक करते हैं। अगर ये 40 से ज़्यादा आ जाते हैं एफएसएच, इसका मतलब आप मीनोपॉज की तरफ जा रही हैं और ये इरिवर्सिबल यानी कि इसको हम ठीक नहीं कर सकते। और ये ज़्यादातर तब होता है जब आपको कोई कैंसर की थेरेपी चली हो या फिर आपको कोई इन्फेक्शन हुआ जिसने आपके अंडाशय खराब कर दिए, या फिर हेरिडिटरी है, या फिर आपको डिलीवरी के बाद बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई, उस वजह से आपका पूरा जो पूरा शटडाउन हो गया ब्लड सप्लाई, बहुत सारे कारण होते हैं। या फिर आप वीक हैं, आपको कोई बीमारी हो गई, तो ये सारे कारण रहते हैं जिसकी वजह से ओवरी टाइम से पहले काम करना बंद कर देती है। तो आज के वीडियो में हमने एज रिलेटेड प्रॉब्लम पढ़ी कि क्यों ऐसा होता है। अब आप टेंशन नहीं करेंगे कि बच्ची को पीरियड में दिक्कत क्यों हो रही है।
सेकंड, हमने सारे हार्मोनल फैक्टर्स पढ़े जो कॉमन है, ठीक है। नेक्स्ट में हम और Causes पढ़ेंगे कि irregular periods क्या होते हैं। तो आज की वीडियो में हमने पीसीओएस नमिया वाली टैबलेट के बारे में बात किया, इसको मंगा के देखिए, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है और ये बहुत ही अच्छी टैबलेट मैं पिछले छह महीने से पेशेंट्स पे यूज कर रही हूँ विदाउट एनी साइड इफेक्ट्स। तो गाइज, अगर वीडियो पसंद आए हो, आपको हमारी मेहनत पसंद आई हो और आपको लगता है कि हमारे वीडियोस देख देख के, मेरे वीडियोस पिछले चार साल से आ रहे हैं, आपकी लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस आए हो, तो आप इसको शेयर करिएगा, बाकी लोग भी देखेंगे। सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि उससे हमको मोटिवेशन मिलता है, राइट। और इसी तरह से आप अपने कमेंट्स देते रहिए, मुझे बताते रहिए। मैं लाइव आती हूँ हफ्ते में दो बार आपके क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए। कोशिश करती हूँ आपकी सारी प्रॉब्लम्स मैं यूट्यूब पे सॉल्व कर दूँ। Thank you very much.